नमस्ते दोस्तों, मैं manisha यादव स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel my digital library पर। तो चलिए देखते हैं। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने D.El.Ed प्रथम सेमेस्टर के विषय हिंदी की विषय वस्तु पर चर्चा किया था, जिसमें हमारा पहला अध्याय है हिंदी भाषा में ध्वनियों को सुनकर समझना एवं उनका शुद्ध उच्चारण। तो चलिए सर्वप्रथम हिंदी भाषा में भाषा के बारे में जानते हैं। भाषा क्या है? भाषा वह साधन है, भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य बोलकर, सुनकर, लिखकर व पढ़कर अपने मन के भावों या विचारों का आदान प्रदान करता है। इससे आप क्या समझते हैं? भाषा ही वह माध्यम है, भाषा ही वह साधन है या माध्यम है जिसके द्वारा मनुष्य किसी के भावों और विचारों को समझता है और अपने भावों और विचारों को दूसरों के सामने प्रकट करता है। उपयुक्त परिभाषाओं से निम्नलिखित निष्कर्ष निकलते हैं। पहला है, भाषा में ध्वनि संकेतों का परंपरागत और रूढ़ प्रयोग होता है। भाषा में ध्वनि संकेत, भाषा है तो उसमें जो हम शब्द प्रयोग कर रहे हैं वो किससे बना? वो ध्वनि संकेतों से ही बना है। मतलब जो हमारे मुख से निकलता है वो ध्वनि है और उसके जो संकेत हो जाते हैं वो वर्ण हो जाता है, फिर वर्ण से अक्षर होता है, अक्षर से शब्द होता है। इसके बारे में हम आगे की वीडियो में चर्चा करेंगे। लेकिन यहाँ पर भाषा में ध्वनि संकेतों का परंपरागत और रूढ़ प्रयोग होता है। मतलब भाषा को व्यक्त करने के लिए हमारे मुख से जो ध्वनि निकल रही है उसके जो संकेत हैं उसका परंपरागत और रूढ़ प्रयोग भाषा के अंतर्गत होता है। दूसरा है, भाषा के सार्थक ध्वनि संकेतों से मन की बातों या विचारों का विनिमय होता है। सही है, भाषा के ध्वनि संकेत जो है वो सार्थक ही होते हैं, मतलब जिसका कोई अर्थ हो। सार्थक ध्वनि संकेत से ही मन के बात या विचारों का हम आदान प्रदान करते हैं। तीसरा है, हर वर्ग या समाज के ध्वनि संकेत अपने होते हैं, दूसरे से भिन्न। यह भी सही है, हर वर्ग, कोई भी वर्ग होगा या समाज होगा, उनके जो ध्वनि संकेत होंगे वो अलग-अलग होते हैं। जैसे हिंदी का, हिंदी भाषा के ध्वनि संकेत अलग हैं, उर्दू भाषा के ध्वनि संकेत अलग हैं, तो ये दूस-, एक दूसरे से भिन्न होते हैं। इसके आगे, आदि मानव अपने मन के भाव या एक दूसरे को समझाने व समझने के लिए संकेतों का सहारा लेते थे। पहले के ज़माने में, आदि काल में आदि मानव जो है अपने विचारों भावनाओं को एक दूसरे से बोलने के लिए संकेतों का सहारा ले-, लेते थे, परंतु संकेतों में पूरी बात समझना या समझ पाना बहुत कठिन था।
असुविधा को दूर करने के लिए उसने अपने मुख से निकली ध्वनियों को, जो उनके मुख से ध्वनि निकलती थी, उसे मिलाकर शब्द बनाना आरंभ कर दिया और शब्दों के मेल से ही आज भाषा बन गया। पशु पक्षी की बोलियों को भाषा नहीं कहा जा, नहीं कहा जाता। इसके आगे आचार्य देवनाथ शर्मा ने भाषा की परिभाषा इस प्रकार बताई है। अब कुछ लोगों ने अपने अपने अनुसार सभी लोगों ने परिभाषा दी है, तो आचार्य देवनाथ शर्मा ने भाषा की परिभाषा किस प्रकार दी है ये हम यहाँ पे देखेंगे। उच्चरित ध्वनि संकेतों की सहायता से, उच्चरित ध्वनि संकेतों की सहायता से भाव या विचार की पूर्ण अथवा जिसकी सहायता से मनुष्य परस्पर विचार विनिमय या सहयोग करते हैं या, या उस यादृच्छिक रूढ़ ध्वनि संकेत की प्रणाली को भाषा कहते हैं। इसका मतलब उच्चरित ध्वनि संकेतों, जो हम उच्चरित, जो हमारे मुख से ध्वनि संकेत निकल रहे हैं उसकी सहायता से अपने भाव और विचार की पूर्ण, पूरी तरह अथवा जिसकी सहायता से या जिसकी सहायता से मनुष्य परस्पर मतलब एक दूसरे से विचार विनिमय, अपने विचारों का आदान प्रदान या सहयोग करते हैं, उस यादृच्छिक रूढ़ ध्वनि संकेत की प्रणाली को ही भाषा कहते हैं। यहाँ तीन बातें विचारणीय है। पहला, भाषा ध्वनि संकेत है। इससे ये निष्कर्ष निकल जाता है कि भाषा क्या है, वो ध्वनि संकेत ही है, ध्वनि के संकेतों का समूह ही भाषा है। वह यादृच्छिक है, वह यादृच्छिक है, अपनी इच्छा अनुसार है, वह रूढ़ है और वो अस्थाई है। सार्थक समूह शब्दों के समूह या संकेत को भाषा कहते हैं। सार्थक शब्दों के समूह या संकेत को, जो शब्द है वो सार्थक होने चाहिए, तो उन सार्थक शब्दों के समूह या उनके संकेतों को भाषा कहते हैं। यह संकेत स्पष्ट होना चाहिए, ये संकेत जो है वो एकदम स्पष्ट होना चाहिए। दूसरा है, भाषा यादृच्छिक संकेत है। यहाँ शब्द और अर्थ में कोई तर्कसंगत संबंध नहीं रहता। शब्द और अर्थ में कोई तर्कसंगत संबंध नहीं रहता। जैसे बिल्ली, ये एक अलग शब्द है, कौवा, घोड़ा आदि को क्यों पुकारा जाता है यह बताना कठिन है। इनकी ध्वनियों को समाज ने स्वीकार कर लिया, ये जो ध्वनि है इन्हें समाज ने स्वीकार कर लिया है और ये बना दिए गए हैं। तीसरा है, भाषा के ध्वनि संकेत रूढ़ होते हैं। इनके ध्वनि संकेत जो है वो रूढ़ होते हैं, परंपरा या युगों से इनके प्रयोग होते चले आ रहे हैं और ये अस्थाई हैं, युगों युगों से इनका प्रयोग होता चला आ रहा है। जैसे औरत, बालक, वृक्ष आदि शब्दों का प्रयोग लोग अनंत काल से करते आ रहे हैं। क्यों करते हैं इसका कोई कारण नहीं है, ये प्रयोग तर्कहीन है, इस पे हम कोई तर्क नहीं कर सकते हैं। प्रत्येक देश की अपनी एक भाषा होती है। हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी है।
अब यहाँ पे मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि राष्ट्रीय भाषा और राजभाषा क्या होता है, दोनों में कभी-कभी बहुत संशय हो जाता है। तो सबसे पहले राष्ट्रीय भाषा देखेंगे, जैसे कि हिंदी हमारी राष्ट्रीय भाषा है, तो राष्ट्रीय भाषा क्या है? राष्ट्रभाषा का शाब्दिक अर्थ होता है समस्त राष्ट्र में प्रयुक्त भाषा, अर्थात आम जन की भाषा, जिसे हम जन भाषा भी बोल सकते हैं, जो हम रोज के रोज के जीवन में प्रयोग करते हैं। जो भाषा समस्त राष्ट्र में जन जन के विचार विनिमय का माध्यम हो, वह राष्ट्रीय भाषा कहलाती है। और राजभाषा क्या है? मतलब ऑफिशियल लैंग्वेज। राजभाषा का शाब्दिक अर्थ होता है राजकाज की भाषा। जो भाषा देश के राजकीय कार्यों के लिए प्रयुक्त होती है वह राजभाषा कहलाती है। राजाओं नवाबों के ज़माने में इसे दरबारी भाषा भी कहा जाता था। इसके आगे संसार में अनेक भाषाएँ हैं, जैसे हिंदी, अंग्रेजी, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, बंगला, गुजराती, उर्दू, तेलुगु, कन्नड़, चीनी, जर्मन आदि बहुत भाषाएँ हैं। एक भाषा के अंतर्गत कई बोलियाँ आती हैं। एक भाषा के अंतर्गत कई बोलियाँ हो सकती हैं, जबकि एक बोली में कई भाषाएँ नहीं होती, क्योंकि भाषा जो है वो उच्च स्तर की है। सबसे ऊपर जो वो भाषा आती है, भाषा के अंतर्गत बोली आती है। तो बोली के अंदर कई भाषाएँ नहीं हो सकती, लेकिन भाषा के अंतर्गत कई बोलियाँ हो सकती हैं। बोली बोलने वाले भी अपने क्षेत्र के लोगों से तो बोली में बातें करते हैं, किंतु बाहरी लोगों से भाषा का ही प्रयोग करते हैं। बोली मतलब छोटे क्षेत्र में बोले जाने वाली, एक छोटे क्षेत्र में बोले जाने वाली भाषा बोली कहलाती है। बोली में साहित्य रचना नहीं होती। बोली जो है वो एक सीमित क्षेत्र में बोली जाती है, अपने क्षेत्र के लोगों से बोली जाती है, उसमें उनसे जिस तरह हम बातें करते हैं वो हमारी बोली होती है, किंतु बाहरी लोगों से हम भाषा का ही प्रयोग करते हैं। भाषा जो है वो एक बड़े पैमाने पर, बड़े क्षेत्र पर बोली जाती है। बोली के बाद आता है उपभाषा। अगर किसी बोली में साहित्य रचना होने लगती है और क्षेत्र का विस्तार हो जाता है तो वह बोली ना रहकर उपभाषा बन जाती है। सर्वप्रथम सबसे नीचे स्तर पे है बोली, उसके बाद उपभाषा, फिर भाषा। भाषा जो है ये उच्च पैमाने पर आती है। जैसे साहित्यकार जब उस उपभाषा को अपने साहित्य के द्वारा परिनिष्ठित सर्वमान्य रूप प्रदान कर देते हैं तथा उनका और क्षेत्र विस्तार हो जाता है तो वह भाषा कहलाने लगती है। उसके बाद जैसे एक भाषा के अंतर्गत कई उपभाषाएँ होती हैं तथा एक उपभाषा के अंतर्गत कई बोलियाँ होती हैं।
हिंदी जिस भाषा समूह का नाम है, हिंदी जो है जिस भाषा समूह के अंतर्गत आती है उसमें पांच उपभाषाएं और सत्रह बोलियां आती हैं। हिंदी क्षेत्र की समस्त बोलियों को पांच वर्गों में बांटा गया है। इन वर्गों को उपभाषा कहा जाता है। इन उपभाषाओं के अंतर्गत ही हिंदी की सत्रह बोलियां आती हैं। अब वो पांच उपभाषाएं कौन-कौन सी हैं? जैसे भाषा तो वो संसार में बहुत सारी हैं, लेकिन हिंदी भाषा समूह के अंतर्गत जो पांच उपभाषाएं आती हैं वो कौन-कौन सी हैं? राजस्थानी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी और पहाड़ी, ये पांच उपभाषाएं आती हैं। फिर इन उपभाषाओं के अंतर्गत सत्रह बोलियां आती हैं। अब इसके बाद हम भाषा परिवार के बारे में देखेंगे। जैसे हिंदी किस भाषा परिवार की है? भारोपीय भाषा परिवार की है। तो ये हम देखेंगे कि भारत में कितने भाषा परिवार हैं, उसके अंतर्गत कितनी भाषाएं हैं और उसके अंतर्गत कितनी बोलियां हैं। ये हम ग्रियर्सन के अनुसार देखेंगे। ग्रियर्सन जो हिंदी के बहुत बड़े साहित्यकार हैं, उनके अनुसार भारत में छः भाषा परिवार है, एक सौ उन्यासी भाषाएं और पाँच सौ चवालीस बोलियां हैं। छः कौन कौन सी भाषा परिवार है? भारोपीय परिवार, द्रविड़ परिवार, आस्ट्रिक परिवार, तिब्बती चीनी परिवार और अवर्गीकृत में इसे रखा गया है। ऐसे मुख्य रूप से देखा जाए तो भारत में चार ही भाषा परिवार जो मुख्य हैं, भारोपीय, द्रविड़, आस्ट्रिक व चीनी तिब्बती। लेकिन भारत में मतलब बोलने वालों के प्रतिशत के आधार पर भाषा भारोपीय परिवार जो है वो सबसे बड़ा भाषा परिवार है। भारोपीय मतलब भारत और यूरोपीय भाषा परिवार के आधार पर हिंदी जो है वो भाषा भारोपीय परिवार की ही भाषा है। मैं आशा करती हूँ आप लोग को समझ में आ रहा होगा। तो भारोपीय परिवार सबसे बड़ा भाषा परिवार है उत्तरी भाषा में बोली जाने वाली भाषाओं के आधार पर, और हिंदी जो है इसी भाषा परिवार के अंतर्गत आती है। किस भाषा परिवार के अंतर्गत? भारोपीय। अब इसके बाद मैं देखूंगी भाषा के प्रकार। भाषा के प्रकार मुख्य रूप से तीन होते हैं, मौखिक भाषा, लिखित भाषा, सांकेतिक भाषा। मौखिक भाषा क्या होती है? मौखिक भाषा भाषा का वह रूप जिसमें वह व्यक्ति बोलकर विचार प्रकट करता है और दूसरा व्यक्ति सुनकर उसे समझता है, मौखिक भाषा कहलाती है। उदाहरण में जैसे टेलीफोन, दूरदर्शन, भाषण, रेडियो आदि। मौखिक भाषा मतलब आप आसानी से समझ सकते हैं कि भाषा का वह रूप, भाषा का वह रूप जिसमें एक व्यक्ति बोलकर अपने विचार को दूसरे के सामने रख रहा है और दूसरा व्यक्ति सुनकर उसे समझ लेता है, यही है मौखिक भाषा।
इसका उदाहरण हो सकते हैं टेलीफोन, जैसे टेलीफोन पे उधर से कोई व्यक्ति अपने विचारों को, अपनी बातों को रख रहा है और हम उसे सुनकर समझ लेते हैं। दूरदर्शन, भाषण, रेडियो सब इसके उदाहरण हैं। दूसरा है लिखित भाषा। लिखित भाषा में क्या आता है? भाषा का वह रूप जिसमें एक व्यक्ति अपने विचार या मन के भाव लिख कर प्रकट करता है और दूसरा व्यक्ति उसे पढ़कर समझ जाता है, वही लिखित भाषा होती है। जैसे पत्र, लेख, पत्रिका, समाचार पत्र, कहानी। जैसे न्यूज़पेपर आता है तो उसमें किसी के द्वारा व्यक्ति के अपने विचार, मन सब लिखे रहते हैं और उसे हम पढ़कर समझ लेते हैं, वही होती है लिखित भाषा। तीसरा है सांकेतिक भाषा। जिन संकेतों के द्वारा बच्चे या गूँगे व्यक्ति अपनी बातों को दूसरों को समझाते हैं वे शब्द सांकेतिक भाषा है। इशारों में, संकेतों के द्वारा, जो गूँगे बच्चे होते हैं वो संकेतों के द्वारा ही बात करते हैं, तो वो सांकेतिक भाषा होती है। अब टॉपिक आता है भाषा का उद्देश्य। भाषा का उद्देश्य है संप्रेषण या विचारों का आदान प्रदान। भाषा का उद्देश्य क्या है? भाषा का यही मुख्य उद्देश्य है संप्रेषण, मतलब एक अपने संदेश को दूसरे तक पहुंचाना, अपने विचारों को दूसरों तक पहुंचाना और उसके विचारों को समझना, एक दूसरे से कम्युनिकेशन बनाना ही, संप्रेषण करना ही भाषा का मुख्य उद्देश्य है। अब इसकी प्रकृति क्या है? भाषा की प्रकृति हम देखेंगे। भाषा की प्रकृति, भाषा सागर की तरह सदा चलती बहती रहती है। भाषा जो है वो सागर की तरह, सागर से तुलना की गई है भाषा की, हमेशा चलती रहती है और बहती रहती है। भाषा के अपने गुण या स्वभाव को भाषा की प्रकृति कहते हैं। भाषा के अंतर्गत जो उसका गुण है, जो उसका स्वभाव है, उसी को प्रकृति बोलेंगे। हर भाषा की अपनी प्रकृति, आंतरिक गुण, अवगुण होते हैं। भाषा एक सामाजिक शक्ति है जो मनुष्य को प्राप्त होती है, यह परंपरागत और अर्जित दोनों है। भाषा क्या है? एक सामाजिक शक्ति, एक समाज की शक्ति ही तो है। भाषा के द्वारा ही एक दूसरे से हम लोग जुड़े हुए हैं, तो ये एक शक्ति ही है जो मनुष्य को प्राप्त होती है, जो हर मनुष्य को, इस संसार में रहने वाले हर मनुष्य को प्राप्त होती है, चाहे वह परंपरागत तरीके से या अर्जित करने से। या अर्जित करके भी हम भाषा का विकास कर सकते हैं और परंपरागत तरीके से भी चलती आ रही है। अब भाषा के विविध रूप क्या हैं? हर देश में भाषा के तीन रूप मिलते हैं, बोलियाँ, परिनिष्ठित भाषा और राष्ट्रीय भाषा। बोली जो छोटे स्तर पर बोली जाती है, परिनिष्ठित भाषा मतलब जिसे व्याकरण आदि से वैयाकरण लोग जो है उसे परिनिष्ठित कर देते हैं, उसे शुद्ध करके पूरा उसमें कोई कोई दोष ना रह जाए, वो परिनिष्ठित भाषा हो जाती है। उससे ऊपर आती है राष्ट्रीय भाषा जो हमारी हिंदी है। तो सबसे पहले बोलियाँ, जिन स्थानीय बोलियों का प्रयोग साधारण अपने समूह या घरों में करते हैं उसे बोली कहते हैं।
आप समझ सकते हैं जिन स्थानीय बोलियों का जो छोटे क्षेत्रों में बोली जाती है, जो हम अपने गांव में बोलते हैं, साधारण लोगों में, अपने समूहों में, घरों में, उसे बोली कहते हैं। किसी क्षेत्र विशेष में बोली जाती है, जैसे भोजपुरी, मगही, अवधी, मराठी, तेलुगु, इंग्लिश। जैसे हम अवधी भाषा बोलते हैं, कहीं भोजपुरी बोली जाती है, कहीं गुज गुजरात में गुजराती, मराठ मराठी बोलते हैं, कहीं इंग्लिश। ये सब क्या है, बोली है जो हम अपने घरों में बोलते हैं, एक सीमित क्षेत्र में बोलते हैं, अपने गांव में बोलते हैं, अपने लोगों से बोलते हैं, वो बोली होती है। दूसरा आता है परिनिष्ठित भाषा। परिनिष्ठित भाषा क्या है? यह व्याकरण से नियंत्रित होती है। इसका मेन शब्द है, यह व्याकरण से नियंत्रित होती है, व्याकरणों द्वारा जो है इसे नियंत्रित कर दिया जाता है। इसमें इसे शुद्ध और परिनिष्ठित भाषा भी बोलते हैं। इसका प्रयोग शिक्षा, शासन और साहित्य में होता है। खड़ी बोली कभी बोली थी, आज परिनिष्ठित भाषा बन गई है, जिसका उपयोग भारत में सभी स्थानों पर होता है। वही बोली जो छोटे क्षेत्र में बोली जाती है, कभी वो आगे चलकर परिनिष्ठित होकर व्याकरणों द्वारा उसे व्याकरण से नियंत्रित कर कर जब हम उसका प्रयोग शिक्षा, शासन और साहित्य में करने लगते हैं, तब वो परिनिष्ठित भाषा हो जाती है। इसी को उपभाषा भी बोलते हैं, जो बोली से ऊपर होती है। खड़ी बोली कभी बोली थी। खड़ी बोली जो आज हमारे साहित्य में प्रयोग होती है, हर जगह जो प्रयोग हो रही है, वो खड़ी बोली जो वो कभी बोली थी, आज वो परिनिष्ठित होकर भाषा बन गई है, जिसका उपयोग भारत में सभी स्थानों पर हो रहा है। जब भाषा व्यापक शक्ति ग्रहण कर लेती है, तब आगे चलकर राजनीतिक और सामाजिक शक्ति के आधार पर राजभाषा या राष्ट्रभाषा का स्थान पा लेती है। जब कोई बोली व्याकरण से परिनिष्ठित होकर, नियंत्रित होकर परिनिष्ठित भाषा का रूप लेती है और व्यापक शक्ति ग्रहण कर लेती है, तब आगे चलकर वो राजनीतिक, सामाजिक शक्ति के आधार पर राजभाषा या राष्ट्रभाषा का स्थान प्राप्त कर लेती है। हर देश की अपनी राष्ट्रभाषा है। रूस की रूसी, फ्रांस की फ्रांसीसी, जर्मन की जर्मनी, सब जगहों की अपनी अपनी राष्ट्रभाषा होती है। अब इसके आगे हम राष्ट्रभाषा के बारे में जानेंगे। राष्ट्रभाषा के बारे में मैंने पहले थोड़ी चर्चा कर ली है, फिर से देखते हैं राष्ट्रभाषा। राष्ट्रभाषा जब कोई भाषा किसी राष्ट्र के अधिकांश प्रदेशों के बहुमत द्वारा बोली व समझी जाती है तो वह राष्ट्रीय भाषा बन जाती है। सभी देशों की अपनी अपनी राष्ट्रभाषा होती है, जैसे अमेरिका की अंग्रेजी है, चीन की चीनी है, जापान की जापानी है आदि। अब आप समझ गए होंगे।
कि कोई भाषा जो अधिकांश प्रदेशों में बहुमत द्वारा बोली जाती है, मतलब कई प्रदेशों में जो है अधिक से अधिक लोगों द्वारा बोली व समझी जाती है, वही राष्ट्रभाषा बन जाती है। जैसे हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी है। अब इसके आगे हम जानेंगे भाषा और लिपि के बारे में। अब यहाँ से महत्वपूर्ण है भाषा और लिपि। भाषा को तो हमने जान लिया, अब लिपि क्या होती है। भाषा की मौखिक ध्वनियों को लिखित रूप में अभिव्यक्त करने के लिए एक निश्चित किए गए चिन्हों या वर्णों की व्यवस्था को लिपि कहते हैं। जैसे भाषा तो हो गया, भाषा को हम कैसे बोलेंगे, अपने मुख से ध्वनि निकालेंगे, उन्हीं ध्वनियों को उन्हीं ध्वनियों को एक निश्चित चिन्ह द्वारा, एक निश्चित संकेत द्वारा या यह कह लीजिए एक निश्चित वर्ण द्वारा जब उसको हम व्यवस्थित कर लेते हैं तो वही लिपि कहलाती है। प्रत्येक उच्चरित ध्वनि के लिए लिखित चिन्ह या वर्ण बनाए गए हैं। जो भी हम उच्चरित कर रहे हैं, जो भी हम ध्वनि बोल रहे हैं, उसके लिए एक लिखित चिन्ह या वर्ण बनाया गया है। वर्णों की पूरी व्यवस्था को ही लिपि कहा जाता है। जो संकेत ध्वनि उसे वर्णों के रूप में पूरा व्यवस्थित किया गया है, उसी को लिपि कहते हैं। हिंदी हमारी भाषा है, इसकी भाषा है तो लिपि भी होगी, उसके संकेत भी होंगे। तो हिंदी भाषा की जो हमारी लिपि है वो देवनागरी है, उसे हम देवनागरी नाम से जानते हैं। तथा रोमन दोनों लिपियों में इस प्रकार लिख सकते हैं। जैसे देवनागरी लिपि में मीरा घर गई है, ये तो हमारी देवनागरी लिपि हो गई, ये हिंदी की लिपि है। और रोमन लिपि मतलब इंग्लिश की लिपि, जैसे मीरा घर गई है, इसे हम इस तरह इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। बस ये लिपि है, ये इंग्लिश नहीं है, इंग्लिश ट्रांसलेशन नहीं है, बस ये रोमन लिपि में हम इसे इंग्लिश के शब्दों द्वारा, अक्षरों द्वारा लिख सकते हैं। आगे हम देखेंगे देवनागरी लिपि में बाईं और बाईं ओर से दाईं ओर लिखा जाता है देवनागरी। अब ये आ गई हमारी लिपि की विशेषताएं कि हमारी देवनागरी लिपि की क्या-क्या विशेषता हो सकती है। इसे हम बाईं से दाईं ओर लिख सकते हैं। यह एक वैज्ञानिक लिपि है। यह एकमात्र ऐसी लिपि है जिसमें स्वर तथा व्यंजन ध्वनियों का मिलाकर लिखे जाने की व्यवस्था है। अब ये सब उसकी विशेषताएं हो गई। जैसे देवनागरी लिपि जो है उसे हम बाईं ओर से दाईं ओर लिख सकते हैं। यह एक वैज्ञानिक लिपि है। यह एकमात्र ऐसी लिपि है जिसमें स्वर तथा व्यंजन ध्वनियों को मिलाकर लिखे जाने की व्यवस्था है।
संसार की समस्त भाषाओं में व्यंजनों का स्वतंत्र रूप में उच्चारण स्वर के साथ मिलाकर किया जाता है। अर्थात जो दो भागों में बांटा गया है स्वर और व्यंजन के, तो बिना स्वर के स्वतंत्र बिना स्वर के स्वतंत्र रूप से व्यंजन का उच्चारण किसी भाषा में हो ही नहीं सकता। पर देवनागरी के अलावा विश्व में कोई ऐसी लिपि नहीं है जिसमें व्यंजन और स्वर को मिलाकर लिखे जाने की व्यवस्था हो। हिंदी ही वो हमारी भाषा है, देवनागरी ही वह लिपि है जिसमें दो भागों में बांटा गया स्वर और व्यंजन में, और जिसमें व्यंजन जो है वो बिना स्वर के सहायता के नहीं बोले जा सकते, और संसार में कोई ऐसी लिपि नहीं है। उर्दू जो फारसी लिपि में लिखी जाती है, दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती है। ये हो गया। नीचे की तालिका में विश्व की कुछ भाषाओं और उनकी लिपियों के नाम दिए जा रहे हैं, आइए इन्हें देखते हैं। भाषा कौन कौन सी है? हिंदी, संस्कृत, मराठी, नेपाली, बोडो। इसकी लिपि क्या है? देवनागरी। हिंदी की लिपि देवनागरी है, संस्कृत की भी है, मराठी, नेपाली और बोडो की भी है। दूसरा आता है अंग्रेजी, French, German, Spanish, Italian, Polish, Mizo, इन सब की लिपि क्या है? रोमन। तीसरा है पंजाबी, पंजाबी इसकी लिपि क्या है? गुरमुखी। चौथा है उर्दू, अरबी, फारसी, इसकी लिपि क्या है? फारसी। पांचवा है रूसी, बुल्गेरियन, चेक, रोमानियन, इसकी लिपि क्या है? रूसी। आगे है हिंदी में लिपि चिन्ह, हिंदी में लिपि चिन्ह। देवनागरी के वर्णों में ग्यारह स्वर और इकतालीस व्यंजन हैं। ग्यारह स्वर और इकतालीस व्यंजन है। व्यंजन के साथ स्वर का संयोग होने पर स्वर का जो रूप होता है उसे मात्रा कहते हैं। अब मात्राओं का ज्ञान बहुत आवश्यक है। इसमें आप देख सकते हैं अ, बड़ा आ, ई, बड़ी ई, उ, बड़ा उ, री, ए, ऐ, ओ और औ, इनकी मात्राएं क्या क्या है इसमें आप देख सकते हैं। तो मतलब ग्यारह स्वर, देवनागरी लिपि को दो वर्गों में बांटा गया है, तो इसमें ग्यारह स्वर और इकतालीस व्यंजन हैं और ये इसकी मात्राएं। आज का सेशन यहीं पे ख़त्म होता है। अब इसके आगे हम अगले वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद।